ग्वालियर कलेक्टर श्रीमती रुचिका चौहान ने जिले में लगातार जारी भारी बारिश को ध्यान में रख कर एडवायजरी जारी की है उन्होंने अपील की है कि मौसम विभाग द्वारा आगे भी बरसाद जारी रहने का पूर्वानुमान जताया गया है इसलिए शहरी वग्रामीन क्षेतरों के जिन घरों में जल भराव की स्थिती हो या फिर घर की दीवाले वच्छत मजबूत नहों तो उन घरों के लोग जिला प्रशासन द्वारा चिनहित कराए गए नजदी की शास्की अभवन में रहने चले जाएं साथ ही अपने रिष्टेदार के यहां भी आश्रे ले सकते हैं कलेक्टर ने निचले क्षेतर में बसे गाव के निवासियों से भ्यामक खबरों और अफवाहों से बचकर रहने की अपील भी की है उन्होंने कहा है कि सावधान रहें पर अफवाहों से बचें ध्यान में आया है कि जिले में पिछले सालों में आई बाड के विडियो कुछ लोगों द्वारा वाइरल किये जा रही है कलेक्टर श्रीमती चौहान ने कहा है कि जिला प्रशासन अती वर्षा को लेकर पूरी तरह सतर्ख है एवं हैतियात बतौर राहत वबचाव के पुखता इंतिजाम किये गए है संभावित बाड प्रभावित लोगों की मदद के लिए कलेक्टरिट में बाड नियंतरण कक्ष स्थापित क्या गया है जो 24 घंटे सक्रीय रहेगा इस बार नियंतरन कक्ष का फोन नंबर 07512446232 है इसी तरह नगर निगम में भी बार नियंतरन कक्ष की स्थापना की गई है उसमें रात्री में भी इस बर्शा के कंटिन्यू होनी की पूरी-पूरी समफामना है तो ऐसे समस्त लोग जो थोड़े निचली एरियाओं में रहते हैं आप लोग नगर निगम से और अपने शेतर की पंचायत से अगर ग्रामिन एरिया में हैं तो आप दतकाल फोन पर बात करें और अपनी स्थिती बताएं और आप उनको हमने जगा चिंदित करके रखिए शास्किये भवनों में उचित स्थानों पर आपको शिफ्ट करा सकते हैं साथ ही यदि आपके घर की दिवाल या साइड की वॉल या फिर आपके च्छत अगर आपको लगता है कमजोर है तो आप बिल्कुल भी रात्री में इस घर में ना रुकें आप किसी पक्त की सुरक्षिज जगा चाहें यदि आपके किसी रिष्टेदार कियां पर अवेलेबल नहीं है तो आप शास्किये कैम्स में भी आ सकते हैं इसकी जानकारी भी हम अब इसी वीडियो के साथ में शेयर कर देंगे कि आप कहां कॉंटाट कर सकते हैं लास्ट और मोस्ट इंपोर्टेंट किसी भी अफवाहों पर आप ना ध्यान देंगे